Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 27th of January 2023. तो गाइस आज है तारीख 27 जनवरी 2023 और है फ्राइडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो सभी एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो चलो शुभ आरंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हर रोज़ मॉर्निंग में पाँच बजे राइट टाइम ये वीडियो आपको इसी चैनल पर मिल जाता है। तो आज कौन कौन अपने समय पर वीडियो में प्रेजेंट हो चुका है नीचे लाइव चैट के अंदर ज़रूर से मेंशन करना। बाकी आपको मैं बता दूं, इस लेक्चर में हम लोग डेली बेसिस पर Indian Express के ऊपर तो मेजर फोकस करते ही करते हैं, उसके साथ साथ जो और भी रेलिवेंट सोर्सेस हैं जैसे कि पीआईबी और डाउन टू अर्थ और लाइव मिंट जैसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को भी काफ़ी डिटेल से कवर करते हैं। और एक बात और है, वो बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि वीडियो का एंड जो है ना, वो अगर आप छोड़कर जाते हो तो सबसे बड़ी गलती करने वाले हो। करना क्या होगा, पूरे वीडियो को अच्छे से कंसंट्रेशन के साथ में सुनना है, फिर लास्ट में आपको एक टेस्ट दिया गया है, उस टेस्ट सीरीज को अटेम्प्ट करना। हर रोज़ 500-600 लोग उसको अटेम्प्ट करते हैं, तो आज आप भी यहाँ पर उसका हिस्सा बनो और डेली बेसिस पर उसको लगाने की कोशिश करो। इससे आपके क्वेश्चन की प्रैक्टिस डेली बेसिस पर होती रहेगी। बाकी इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना टेलीग्राम और वहाँ पर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आगे यूपीएससी लिख देना, आपको ये वाला चैनल मिलेगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पर इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। साथ ही साथ में अगर आप लोग मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो उसके लिए इंस्टाग्राम पे जा सकते हो और वहाँ पर अगेन फिर से आपको Deepak Yadav Education लिखना होगा। ग्यारह हज़ार से ज़्यादा लोग मेरे साथ में वहाँ पे जुड़ चुके हैं, आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। चलो स्टार्ट करते हैं सेशन को। और देखो होगा क्या ना, पूरे वीडियो में मैं काफ़ी सारे आर्टिकल डिस्कस करूंगा जो कि अलग अलग सोर्सेज से लिए गए होंगे, बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। और दूसरी चीज़, यहाँ पे हर एक आर्टिकल को बहुत क्रिस्प वे में कवर करूंगा, यानी केवल और केवल इंपॉर्टेंट चीज़ों को ही बताऊंगा। तो इस वजह से कम टाइम में आपको बहुत सारा कवरेज मिल जाता है इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर में। तो आज का सबसे पहला आर्टिकल बात करता है इजिप्ट के कुछ फैक्ट्स के बारे में। तो इजिप्ट के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, ये आपको पता होने चाहिए। तो आप कहोगे ऐसे कैसे इजिप्ट के फैक्ट्स ही पता होने चाहिए, क्योंकि आपको पता होगा अभी हमने रिपब्लिक डे के सेलिब्रेशन पर इजिप्ट को, यानी इजिप्ट के प्रेसिडेंट को as a guest, as a chief guest हम लोगों ने इनवाइट किया था। इस वजह से यहाँ पर इजिप्ट के बारे में तो आपको पता ही होना चाहिए, हर एक एग्जामिनेशन के अंदर कहीं ना कहीं इजिप्ट का जिक्र होने वाला है आने वाले समय में, जो कि इस साल यहाँ पर एग्जामिनेशन होंगे। ठीक है, तो इजिप्ट के प्रेसिडेंट है, नाम है अब्दुल फताह अल सीसी। तो ये अभी इंडिया के अंदर में रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन पर 2023 के सेलिब्रेशन पर एज अ चीफ गेस्ट यहाँ पर आए थे। इस वजह से आपको इजिप्ट के बारे में पता होना चाहिए। सबसे पहले लोकेशन की बात करेंगे तो इजिप्ट कहाँ पर सिचुएटेड है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में बिल्कुल नॉर्थ ईस्टर्न साइड में आपको देखने को मिलेगा। अगर मैं एग्जैक्टली मैप दिखाऊं आपको तो ये वर्ल्ड मैप हुआ, इधर आपको यहाँ पर ये हमारा महान भारत देखने को मिलेगा और इंडिया के कंपैरिजन में आपको ये पूरा का पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट देखने को मिलेगा। अब इस अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को थोड़ा सा जूम करके देखोगे तो इस प्रकार से ऊपर यहाँ पर ये नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है ना, यही यहाँ पर इजिप्ट है, ठीक है ना। तो अफ्रीका में जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है ये बेसिकली इजिप्ट है और इजिप्ट को जब आप जूम करके देखोगे तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर ये नज़र आएगा। इजिप्ट किस किस के साथ में बाउंड्रीज को शेयर करता है, तो इधर है लीबिया और नीचे आपको एक कंट्री देखने को मिलेगा, तो इसके नीचे आपको सूडान देखने को मिलेगा, ध्यान रखना। तो यहाँ पर यह है इजिप्ट और इजिप्ट के जस्ट इधर लीबिया हो गया और इधर साउथ साइड में इसके सूडान हो गया, ठीक है। ऊपर आप देखोगे मेडिटेरेनियन सी है और इसके बराबर में रेड सी जा रहा है और मेडिटेरेनियन सी और रेड सी को जोड़ने के लिए बीच में एक स्विस कैनाल है, यहाँ पर ये कनाल नज़र आ रहा होगा। इस कैनाल के माध्यम से काफ़ी सारा व्यापार होता है, मेजर व्यापार यहीं से होता है। तो इधर यहाँ पर आपको एक गल्फ नज़र आएगा जिसको हम लोग बोलते हैं गल्फ ऑफ अकाबा, ठीक है। पूरे इजिप्ट के अंदर एक ही नदी बह रही है जिसका नाम है नाइल रिवर। आपको नाइल के बारे में पता होगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये नदी बहती हुई जा रही है और बिल्कुल लास्ट में एक लेक है, लेक नसर, ठीक है। तो ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि आपसे एग्जामिनेशन में पूछी जा सकती हैं। आगे आते हैं और अगर हम लोग इसके बगल में और ज़्यादा देखें, जैसे कि यहाँ पूरा का पूरा इजिप्ट कवर हो गया, इसके बराबर में आपको यहाँ पर जॉर्डन देखने को मिलेगा, ऊपर इसराइल देखने को मिलेगा, मतलब ये पूरा का पूरा मिडिल ईस्ट वाला रीजन जो है हमारा आ जाता है, ठीक है। बात क्लियर हो गई, आगे आते हैं। तो लोकेशन आपने समझा। दूसरा इसका कैपिटल क्या है, तो इसके कैपिटल का नाम है कायरो। क्या नाम है? कायरो। अब वो कहाँ पर है, तो आप इसको देखोगे, ये इजिप्ट का जो मैप देखा था ना हमने ऊपर, जस्ट यहाँ पर आपको ये कायरो नज़र आएगा। आगे आते हैं, बाउंड्रीज़ की बात करें तो बाउंड्रीज़ मैंने आपको बता दी है। मेडिटेरेनियन सी आपको नॉर्थ में देखने को मिलेगा, गल्फ ऑफ स्वेज आपको देखने को मिल जाता है, रेड सी देखने को मिल जाता है जिसको अभी थोड़ी देर पहले मैप में मैप में हमने देखा। बाकी इजिप्ट की बाउंड्रीज़ के बारे में बात करें तो लीबिया यहाँ पे वेस्टर्न साइड से बाउंड्री को शेयर करता है और पैलेस्टीनियन टेरिटरी यानी गाजा पट्टी, इसराइल ये नॉर्थ ईस्टर्न साइड से और साउथ साइड से आपको सूडान देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर ये कुछ मैरीटाइम बाउंड्रीज़ को भी शेयर करता है, यानी कि अगर आप इस पर्टिकुलर मैप को देखते हो तो यहाँ पर ऊपर की साइड में जो मेडिटेरेनियन सी है ना, अब इस समुद्र के माध्यम से दूसरे देशों के साथ में भी कनेक्ट हो जाता है, ठीक है। बीच में समुद्र है, इधर इजिप्ट हो गया और दूसरी तरफ आपको टर्की देखने को मिलेगा, टर्की के साथ साथ आपको साइप्रस, ग्रीस जैसे देश भी वहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो इनके साथ में समुद्र के माध्यम वाला जो बॉर्डर है वो यहाँ पर इजिप्ट शेयर करता है। ये बात क्लियर हो गई। आपसे पूछा जा सकता है, ऑप्शन के अंदर ये नाम दिए जा सकते हैं और पूछा जाएगा कि इनमें से कौन कौन सी कंट्रीज़ है जिसके साथ में इजिप्ट बाउंड्रीज़ को शेयर करता है या इनमें से कौन सी कंट्री नहीं है जिसके साथ में बाउंड्री शेयर नहीं करता। ऐसे आपको कंफ्यूज करने के लिए सवाल बनाया जा सकता है, ठीक है। बाकी यहाँ पे अगर हम लोग इजिप्ट के इंडिपेंडेंस के बारे में बात करें तो मॉडर्न जो इजिप्ट है ये आज़ाद हुआ था 1922 में। पॉपुलेशन की अगर हम लोग बात करते हैं तो लगभग 12 मिलियन के आसपास की पॉपुलेशन 2021 के हिसाब से आपको देखने को मिलेगी। और इजिप्ट जो है ना पूरे अरब वर्ल्ड के अंदर में एक सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश है। भाषा की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर मॉडर्न स्टैंडर्ड अरबिक बोली जाती है और यहाँ पर मासरी नाम के यहाँ पर जो डायलेक्ट है वो देखने को मिलेगा, ठीक है ना। दूसरा, इस्लाम जो है वो एक डोमिनेंट रिलीजन है, इस्लाम सबसे ज़्यादा यहाँ पर लोग फॉलो करते हैं। लगभग जितनी भी पॉपुलेशन इजिप्ट के अंदर में उसकी 85 टू 90% जो पॉपुलेशन है वो सुन्नी मुस्लिम है, ठीक है ना। बाकी मेजर रिवर्स की बात करें तो इजिप्ट में एक इंपॉर्टेंट रिवर बहती है, रिवर नाइल, जिसको अभी हमने देखा था एक लौती रिवर है जो कि पूरे इजिप्ट में बहती है और पूरे साल बहती है। पूरे साल बहने वाली यहाँ पर ये नदी है और ये जो नदी अपनी पूरी घाटी बनाती है ना, इसी घाटी में इस पूरे देश के 98% जो कंट्री की आबादी है वो इसी के आसपास यहाँ पर रहती है, इस नाइल रिवर के आसपास, ठीक है। स्विस कैनाल के बारे में बात करेंगे तो स्विस कैनाल यहाँ पर एक 30 किलोमीटर का लंबा सा आर्टिफिशियल सी कैनाल देखने को मिलेगा जो कि बेसिकली इजिप्ट में ही स्थित है, जैसा अभी हम लोगों ने यहाँ पर देखा था। ये रहा स्विस कैनाल। तो इधर ये पूरा का पूरा एशिया हो गया, इधर आप इंडिया देखोगे, इंडिया का मुंबई ये हो गया, इधर यहाँ पर इजिप्ट हो गया, ये स्वेज कैनाल हो गया। स्वेज कैनाल, अच्छा कैनाल होता क्या है, देखो दो पर्टिकुलर रीजन जो है मिल रहे हैं एक तरीके से, आप ऐसा कह सकते हो। तो एक समय पर ये पूरा का पूरा ज़मीन एक साथ हुआ करती थी। अब जब ये मान लो जुड़ा हुआ है और हमें यूरोप से व्यापार करना है तो हम कैसे कर पाएंगे व्यापार? तो व्यापार करने के लिए हमें बहुत लंबा रास्ता घूमना पड़ेगा। इस प्रकार से पूरे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को क्रॉस करके साउथ अफ्रीका से गुजरते हुए ये पूरा रीजन कवर करके जाने के बाद में हम जाके यूरोप में पहुंचेंगे और व्यापार कर पाएंगे। तो इसका एक सही रास्ता ये था कि यहाँ पर जो है ना, ये जो ज़मीन जुड़ी हुई है ना, इसके बीच में इसको खोद कर एक नाला बना दिया जाए, नाला टाइप का कैनाल बना दिया जाए पतला सा, जिससे जहाज़ आराम से निकल जाए। इससे क्या होगा, जो ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट है ना वो बहुत ज़्यादा बचेगा, बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा। क्योंकि आप ऐसे देखो कि अभी हमें ऐसे घूम के जाना पड़ता था यूरोप में, और अगर यहाँ पे स्वेज कैनाल खुल जाए, ये कैनाल बन जाए, तो यहाँ पे सीधा जहाज़ यहाँ पे जाएगा और इधर यहाँ पे रेड सी से गुजरता हुआ सीधा इस कैनाल के माध्यम से क्रॉस होकर मेडिटेरेनियन सी में पहुँच जाएगा और इधर से यूरोप में पहुँच जाएगा, ठीक है। तो ये रास्ता कहीं ना कहीं आज के समय पर कई सारे देशों के थ्रू यूज़ किया जाता है। ऊपर से भी यहाँ पर ऊपर वाली जो कंट्रीज़ हैं ये भी यहाँ पर इसी रास्ते को यूज़ करती हैं और इधर से यहाँ पर काफ़ी सारी जो ईस्टर्न कंट्रीज़ हैं वो भी इसी पाथ को यूज़ करती हैं व्यापार करने के लिए। तो मेजोरिटी ऑफ व्यापार इसी से होता है। मतलब आप कह सकते हो दुनिया का सबसे बिजी वाला जो रास्ता है जहाँ से जहाज़ सबसे ज़्यादा आते जाते रहते हैं वो यही रास्ता है, स्वेज कैनाल है। तो it is one of the world's most heavily used shipping lanes की कैटेगरी में इसको रखा गया है, ठीक है। बात क्लियर हो गई। तो स्वेज कैनाल आपको समझ में आ गया। ये बेसिकली आज के समय पर इजिप्ट के कंट्रोल में है क्योंकि इजिप्ट के अंदर ये कैनाल बनाया गया है। अब इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में एक बात ध्यान रखना, exercise cyclone one, exercise cyclone one recently news में था। ये पहला एक ऐसा जॉइंट एक्सरसाइज देखने को मिलेगा इंडिया और इजिप्ट की आर्मी के बीच में जो कि रिसेंटली कंडक्ट किया गया है। कहाँ पर हुई है एक्सरसाइज? तो ये हुई है राजस्थान के जैसलमेर में। तो आपसे सवाल बन सकता है कि इंडिया इजिप्ट के बीच में, इन दोनों की आर्मी के बीच में, इनके स्पेशल फोर्सेस के बीच में एक अभ्यास होता है, उसका नाम क्या है? तो ध्यान रखना एक्सरसाइज साइक्लोन। या फिर क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जा सकता है जैसे पूछा गया है कि एक्सरसाइज साइक्लोन ये कौन से दो देशों के बीच में कंडक्ट होने वाली एक्सरसाइज है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रखना इंडिया और इजिप्ट के बीच में।
बात क्लियर हो गई। तो ये जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनते थे वो सारे के सारे मैंने आप लोगों को सिंपल से शब्दों में समझा दिए हैं और बहुत रेलिवेंट है, बहुत अच्छे से इसको पढ़ के जाना। हर एक एग्जामिनेशन के अंदर ये इजिप्ट के बारे में आपसे आने वाले समय पर कई सारे एग्जामिनेशन में तो पूछा जाएगा ही जाएगा, ठीक है। चलो आते हैं अगले इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल की तरफ। अगले आर्टिकल पर बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है यार उसको प्रेस कर देना। एक हमारा टारगेट होता है 2000 प्लस लाइक्स का, आप उसको अचीव करवा सकते हो जल्दी से। दूसरा आर्टिकल बात करता है निकाह हलाला के बारे में, तो डिस्कस करेंगे निकाह हलाला क्या है, प्लस अभी के समय पर ये न्यूज़ में क्यों आ गया है। तो न्यूज़ में आने के पीछे का कारण मैं आपको बताता हूँ। तो न्यूज़ आपको हर एक आर्टिकल का जो न्यूज़ है ना वो ऊपर देखने को मिलेगा, ये ब्लू कलर की लाइन में। उसके नीचे आपको बैकग्राउंड डेटा यानी स्टैटिक डेटा देखने को मिलेगा, जहां से एग्जामिनेशन के अंदर सवाल पूछा जाएगा। तो इस वजह से यहाँ पर ये करंट अफेयर प्लस स्टैटिक का मिक्सचर होता है, यानी आपकी सभी चीज़ें इस वीडियो में कवर हो जाती है। न्यूज़ यहाँ पर यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में क्या बोला है कि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट एक पांच जज की बेंच को बैठाएगा। पांच जज की बेंच जो है ना वो यहाँ पर इस हलाला वाले केस को जो है निकाह हलाला को इसकी सुनवाई करने वाली है, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। हुआ ये निकाह हलाला को लेकर ना कोर्ट में एक पिटीशन जारी की गई, यानी कि एक याचिका यहाँ पर दी गई है और उस पिटीशन के अंदर में जो यहाँ पे मुस्लिम्स में जो निकाह हलाला प्रैक्टिस है ना इसको चैलेंज किया गया है। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है ठीक है, हम इस केस को देख लेंगे, इस पिटीशन की सुनवाई करेंगे और इसके लिए यहाँ पर पांच जज की बेंच बैठी जाएगी और वो जो जज हैं पांच जज वो यहाँ पर डिस्कशन करेंगे पूरा का पूरा निकाह हलाला प्रैक्टिस को लेकर, ठीक है ना। तो I hope आपको ये क्लियर हो चुका है, न्यूज़ समझ में आ चुकी है। तो अभी कुछ यहाँ पर कुछ बदलाव नहीं हुआ है, कुछ चेंज नहीं हुआ है, आने वाले समय में होने वाला है, पांच जज की बेंच बैठने वाली है। तो ये थोड़ा सा न्यूज़ के अंदर आ चुका है, तो आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए निकाह हलाला का आखिरकार एग्जैक्टली यहाँ पर क्या है। जो ये टर्म है ना निकाह एंड हलाला, ये दोनों के दोनों अरेबिक टर्म्स हैं, ध्यान रखना। पहली इंपॉर्टेंट चीज़ सवाल बन सकता है, दोनों के दोनों अरेबिक टर्म्स देखने को मिलती हैं। अब क्वेश्चन यह है कि इसका मतलब होता क्या है। अच्छा, मैं एक चीज़ और बता दूं कि जो ये पिटीशन जारी गई जारी करी गई थी ना, इस पिटीशन में निकाह हलाला प्रैक्टिस को तो चैलेंज किया ही गया है, उसके साथ साथ पॉलीगेमी को भी चैलेंज किया गया है कि ये पॉलीगेमी भी नहीं होनी चाहिए और निकाह हलाला प्रैक्टिस भी नहीं होनी चाहिए। इस प्रकार की एक पिटीशन जारी करी गई थी जिसको यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट सुनेगा जल्द ही, ठीक है। तो पॉलीगेमी क्या होता है? पॉलीगेमी मतलब बहुविवाह। तो यहाँ पे क्या है ना कि मुस्लिम पुरुष को चार पत्नियां रखने की अनुमति मिली हुई है, तो इसको यहाँ पर चैलेंज किया गया। दूसरा, निकाह हलाला के बारे में हम बात कर रहे थे, ये क्या है? तो इसको बहुत ध्यान से सुनना। निकाह हलाला में जो मुस्लिम महिला है अगर तलाक के बाद अपने पति से दोबारा निकाह करना चाहती हैं तो इसमें पहले किसी अन्य व्यक्ति से शादी करनी होती है और शादी के बाद उसे तलाक लेना होता है, तब जाके यहाँ पर वो अपने फर्स्ट हस्बैंड से शादी कर पाएंगी। तो ये चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। As per the Muslim law, इसके बारे में मैंने आपको बता दिया, a man can not remarry his wife after he divorced her. एक बार यहाँ पर डिवोर्स होने के बाद में ये शादी नहीं हो सकती जब तक जो वाइफ है वो दूसरे व्यक्ति के साथ शादी करके डाइवोर्स लेकर रेडी नहीं हो जाती। इसी को हम लोग यहाँ पर निकाह हलाला के कॉन्सेप्ट में रखते हैं। तो I hope आपको ध्यान में रहेगा और इसको हम लोग तहलील मैरिज के नाम से भी जानते हैं।
बात यह है कि निकाह हलाला की जो लीगैलिटी इंडिया में वो कहाँ पर है, तो आपको पता होगा इसके लिए एक एक्ट है, Muslim women protection of rights on marriage act 2019। ये जो एक्ट है ये पास किया गया था 2019 में और इसको यहाँ पे पास इसलिए किया गया था क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने उस समय पर जो ट्रिपल तलाक है, यानी कि तीन बार तलाक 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 बोलने पर जो तलाक हो जाया करता था, उस ट्रिपल तलाक को इनवैलिड घोषित कर दिया था सुप्रीम कोर्ट ने। बट यहाँ पे ये ट्रिपल तलाक वाला ही केस देखा गया था। अभी तक यहाँ पर निकाह हलाला को लेकर कोई भी बातचीत नहीं हुई है। तो यहाँ पर लीगैलिटी की बात करें तो अभी मामला पूरी तरह से साइलेंट है निकाह हलाला पर, कोई भी इस पर यहाँ पे जजमेंट या वर्डिक्ट नहीं है। तो आने वाले समय में यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट इस चीज़ की सुनवाई करेगा और उसके बाद यहाँ पर इसके बारे में बताएगा। I hope आपको यहाँ पे क्लैरिटी मिल चुकी होगी, ठीक है ना। तो आपसे अगर पूछा जाए क्या यहाँ पे निकाह हलाला को कोई लीगैलिटी मिली हुई है, तो ध्यान रखना नहीं, Muslim women protection of rights on marriage act 2019 के तहत सिर्फ ट्रिपल तलाक को इनवैलिड किया गया था, निकाह हलाला को लेकर कोई चर्चा नहीं की गई है और ये लीगलाइज भी नहीं है, इसको कोई यहाँ पर मान्यता वगैरह नहीं दी गई है, ठीक है ना, इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर में जिसके बारे में मैंने आपको समझाया, ठीक है ना। आगे आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर। अगले आर्टिकल बात की जा रही है चार्जशीट के बारे में, एक और रेलिवेंट आर्टिकल है और आपको खासकर जीएस पेपर नंबर 2 पॉलिटी के अंदर ये डायरेक्टली हेल्प करेगा। न्यूज़ क्या है पहले हम इसको समझते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में यहाँ पर क्या बोला है कि मान लो यहाँ पर कि एक पर्सन जो है ना उसके लिए चार्जशीट तैयार की जाती है, उसने कोई अपराध किया तो उसके लिए यहाँ पर एक चार्जशीट तैयार की जाती है। अब वो चार्जशीट क्या है वो सब आगे मैं आपको समझाऊंगा। सपोज यहाँ पर एक चार्जशीट रेडी हो चुकी है, तो उस चार्जशीट को आप पब्लिकली अवेलेबल नहीं करवा सकते, पब्लिक डोमेन में नहीं रख सकते, ठीक है ना। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ को यहाँ पर सपोर्ट भी किया है, बोला है यहाँ पर कि देखो ये जो स्टेट है इसको ऐसा नहीं करना है कि जो ये चार्जशीट तैयार की गई है उसको आप यहाँ पे पब्लिक फ्री एक्सेस दे रहे हो, यानी कि कोई पुलिस या फिर गवर्नमेंट वेबसाइट पर अपलोड कर रहे हो और वहाँ से लोग आराम से उसको देख पा रहे हैं, तो आपको चार्जशीट कहीं पर भी अपलोड नहीं कर रही है, या फिर कि आप कह सकते हो पब्लिक डोमेन के अंदर चार्जशीट को नहीं लेकर आना है। तो सुप्रीम कोर्ट ने एग्जैक्टली क्या बोला कि जो चार्जशीट होती है ना ये कोई पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं है, ठीक है ना, और आप इसको पब्लिक डोमेन के अंदर एकदम से नहीं ला सकते, ऐसा यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने मेंशन किया कि जो भी चार्जशीट फाइल की जाती है एक इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के माध्यम से किसी भी क्रिमिनल केस के अंदर में, तो वो यहाँ पर कोई भी पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं है, पब्लिक को पब्लिक के लिए आप इसको एकदम से अवेलेबल नहीं करवा सकते किसी भी वेबसाइट पर अपलोड करके, या फिर आप कह सकते हो राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट के तहत भी यहाँ पर इस चार्जशीट के बारे में नहीं बताया जाता है। तो ये बात यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली बोली है। तो पहली चीज़ तो आपको यही ध्यान रखना है। अब बात यह आती है कि आखिरकार चार्जशीट होती क्या है, इसको समझते हैं। हमारे पास में जो सीआरपीसी है, कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर, इसके अकॉर्डिंग बात करें तो अकॉर्डिंग टू सेक्शन 73 ऑफ सीआरपीसी ये बोलता है कि जो एक चार्जशीट है ना वो एक रिपोर्ट है। ये रिपोर्ट कौन बनाता है? ये रिपोर्ट बनाती है हमारी पुलिस ऑफिसर्स।
कब बनाते हैं? जब यहाँ पर वो एक केस को इन्वेस्टिगेट कर रहे होते हैं, एक केस के ऊपर कार्रवाई कर रहे होते हैं, तब यहाँ पर इस रिपोर्ट को तैयार करते हैं। अब इसके अंदर में क्या होता है ना, सारे के सारे रिकॉर्ड्स रखे जाते हैं कि मतलब कैसे कैसे इस इन्वेस्टिगेशन की शुरुआत की गई है। तो ध्यान रखना ये एक चार्जशीट है, एक रिपोर्ट है जिसको यहाँ पे पुलिस ऑफिसर तैयार करते हैं इन्वेस्टिगेशन के बाद में, ठीक है ना, एक केस की कार्रवाई करने के बाद में। तो इसमें सारे रिकॉर्ड्स होते हैं, है ना, कि इन्वेस्टिगेशन का शुरुआत कैसे हुआ, एक एफआईआर लॉन्च करने का प्रोसीजर क्या है, सारी चीज़ें, इन्वेस्टिगेशन जहाँ से शुरू हुआ और जहाँ पे ख़त्म हुआ, सारी चीज़ें यहाँ पर इस चार्जशीट के अंदर होती हैं। देन उसके बाद में एक रिपोर्ट तैयार की जाती है। आई होप आपको समझ में आया। तो जो इंसान कस्टडी में लेकर आया गया है उसका नाम होगा, वो सारी चीज़ें यहाँ पर रखी जाएंगी, उसकी आइडेंटिटी जिसके ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया है उसकी सारी इन्फॉर्मेशन उस चार्जशीट के अंदर में अवेलेबल होगी, ठीक है। और एक बार अगर चार्जशीट कोर्ट के अंदर सबमिट कर दी जाए, है ना, कोर्ट के अंदर में यहाँ पर इसको सबमिट कर दिया जाए, जमा कर दिया जाए, तो जो एक्यूज पर्सन जिसके ऊपर इल्ज़ाम लगाए गए हैं, जिसके खिलाफ चार्जशीट तैयार हुई है, तो उसके खिलाफ यहाँ पर जो कार्रवाई है वो स्टार्ट हो जाती है। लेकिन एक बार यहाँ पर इस चार्जशीट को सबमिट करना होगा कोर्ट के अंदर में। बात क्लियर हो गई। अब चार्जशीट सबमिट करने का यहाँ पर एक मतलब टाइम पीरियड होता है। देखो इसको हम लोग फाइल कर सकते हैं लगभग सिक्सटी डेज़ के अंदर अंदर, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। तो लोअर कोर्ट्स में जब भी केस जाएगा तो उस दौरान हमें यहाँ पर साठ दिन के अंदर अंदर यहाँ पे पूरी चार्जशीट को फाइल करना होगा। और जब भी कोर्ट ऑफ सेशंस के अंदर में केस जाएगा तो यहाँ पर नब्बे दिन के अंदर अंदर इस पूरे चार्जशीट को तैयार करना होगा। और जो ये चार्जशीट है, अगर आप यहाँ पर इसको फाइल नहीं करते हो, पूरी तरह से रेडी नहीं करते हो, तो इससे क्या होगा कि जो यहाँ पर एक्यूज्ड है, जिसके ऊपर इल्ज़ाम लगाए गए हैं, वो बेल मांग सकता है। वो तो यही कहेगा कोर्ट में खड़ा होकर कि आपके पास में सबूत है नहीं, आपने यहाँ पर कोई एविडेंस इकट्ठे करिए नहीं है, है ना, आपके पास में एविडेंस होते तो आप चार्जशीट दो मुझे, चार्जशीट कोर्ट के पास में दो, जिसके बेसिस पर जो कोर्ट है वो आगे की प्रोसीडिंग्स करेगा, है ना, उस केस की आगे सुनवाई करेगा। तो अगर यहाँ पर इस टाइम पीरियड के अंदर में अगर वो चार्जशीट प्रेजेंट नहीं होता है, वो चार्जशीट नहीं फाइल की जाती है, तो कहीं ना कहीं वो जो अपराधी है या फिर जिसके ऊपर इल्ज़ाम लगे हैं वो कहीं ना कहीं डिफ़ॉल्ट मिल बेल मांगेगा। वो कहेगा कि सर मुझे बेल दो क्योंकि आपके पास में कोई प्रूफ है नहीं, ठीक है। आई होप आपको ये क्लियर हो चुकी है। तो चार्जशीट बिल्कुल अलग है एफआईआर से। एफआईआर फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट का मामला अलग है। ये मैंने आपको चार्जशीट का कॉन्सेप्ट समझाया जहां पर सारा का सारा इन्वेस्टिगेशन का मामला लिख दिया जाता है। अब एफआईआर क्या होता है हाथों हाथ इसको भी समझ लेते हैं तो आपको और डिफरेंस क्लियर हो जाएगा। एफआईआर बेसिकली यहाँ पर इसको हम बोलते हैं फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट। ये एक रिटन डॉक्यूमेंट है, ठीक है, एक रिटन डॉक्यूमेंट है। अब इसको कौन लिखता है? अगेन पुलिस ऑफिसर यहाँ पर इसको प्रिपेयर करता है। लेकिन मान लो यहाँ पर किसी के साथ में अपराध हुआ है, ठीक है ना, वो विक्टिम है, कहीं ना कहीं वो विक्टिम है, वो पीड़ित है जिसके साथ में अपराध हुआ है, या उसकी फैमिली है, उसका फ्रेंड है, या फिर यहाँ पर किसी ने वो अपराध होते हुए देखा है, तो वो सब व्यक्ति यहाँ पर इस एफआईआर को फाइल कर सकते हैं, फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट को फाइल कर सकते हैं, ठीक है। अभी मैं क्या बता रहा था कि जो चार्जशीट है, चार्जशीट में क्या होता है, पूरी की पूरी तहकीकात करने के बाद में, इन्वेस्टिगेशन सब कुछ निपटाने के बाद में चार्जशीट को तैयार किया जाता है। लेकिन एफआईआर क्या होता है, पहले एफआईआर दर्ज होगी उसके बाद जाके इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट होती है, ठीक है ना। तो चार्जशीट में और एफआईआर में ये फ़र्क है। तो इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट होता है only after filing an FIR, क्योंकि जब तक आप एफआईआर दर्ज नहीं करवाओगे तब तक वहाँ पे पुलिस वो इन्वेस्टिगेशन नहीं करेगी।
लेकिन एक एक बार इन्वेस्टिगेशन कर दिया गया तो उसके बाद यहाँ पर उसी के बेसिस पर एक चार्जशीट तैयार की जाएगी, है ना, जिसमें इन्वेस्टिगेशन का सारा का सारा प्रोसेस यहाँ पे सारे एविडेंसेस सब कुछ यहाँ पे लिखा होगा। फिर वो कोर्ट में जाएगा, उसके बाद यहाँ पर केस की सुनवाई होगी। तो ये डिफरेंस है एफआईआर और चार्जशीट में। कौन फाइल कर सकता है ये भी आपने समझ लिया। दूसरा यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप एफआईआर हर किसी केस में फाइल नहीं कर सकते। एफआईआर आप तभी लॉन्च करवा सकते हो जब कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस होगा। अब ये कॉग्निजेबल ऑफेंस क्या होता है? कॉग्निजेबल ऑफेंस वो अपराध होता है जिसमें जो पुलिस है वो एक पर्सन को बिना किसी वारंट के अरेस्ट कर सकती है, क्योंकि अगर एक पर्सन को अरेस्ट करना तो उसके लिए नॉर्मल केस में पुलिस को एक वारंट चाहिए होता है। जब तक यहाँ पर वारंट नहीं होगा तब तक यहाँ पर दूसरे व्यक्ति को अरेस्ट नहीं कर सकती। लेकिन अगर उसने कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस किया है, मर्डर जैसा यहाँ पर काम किया है, तो उस केस में जो पुलिस उसके पास में पावर है कि वो यहाँ पर उस व्यक्ति को अरेस्ट कर सकते हैं बिना किसी वारंट के, उसको यहाँ पर कोई वारंट की ज़रूरत नहीं है। दूसरी चीज़ यहाँ पर इसी कॉग्निजेबल ऑफेंस के केस में जो पुलिस है इनके पास में पावर मिलती है कि ये पूरे के पूरे इन्वेस्टिगेशन को स्टार्ट कर सकती हैं। कॉग्निजेबल केस के मामले में इनको कोई भी कोर्ट से ऑर्डर वगैरह की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। वैसे जैसे नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस में उनको कोर्ट वगैरह की ज़रूरत पड़ेगी, ऑर्डर की ज़रूरत पड़ती है, ऐसा यहाँ पर नहीं होता है, ध्यान रखना जब भी कॉग्निजेबल ऑफेंस होता है, ठीक है। आगे आते हैं, ये आपको क्लियर हो गया, चार्जशीट्स के बारे में समझ में आ गया, एफआईआर के बारे में समझ में आ गया। आगे आते हैं, जितनी बातें बता रहा हूँ उसको बहुत ध्यान से सुनते हुए चलना, क्योंकि लास्ट में आपको इन्हीं के बेसिस पर क्वेश्चंस मिलेंगे तैयार और उनको अटेम्प्ट करना है। चलो आगे आते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है अस्मी मशीन पिस्तौल के बारे में। यहाँ पर जो पिस्तौल आपको दिख रही है यही है अस्मी मशीन पिस्तौल। तो इंडियन आर्मी ने हाल ही में यहाँ पर कुछ इन पिस्तौल्स का ऑर्डर रखा है, कुछ पिस्तौल्स यहाँ पर ये परचेज करने वाले हैं, इसी वजह से ये न्यूज़ में है। तो आओ थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। अस्मी मीनिंग होता है प्राइड या सेल्फ रिस्पेक्ट, ठीक है ना। तो ये इंडिया की पहली खुद की बनाई हुई नाइन एम एम की मशीन पिस्टल है, ठीक है ना। ये भारत ने खुद बनाई है और खुद बनाई हुई हमारी पहली मशीन पिस्टल है, ध्यान में रखना है, नाइन एम एम की पिस्टल है। और इस पिस्टल को डेवलप किया है डीआरडीओ ने, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने। तो डीआरडीओ के साथ साथ इंडियन आर्मी ने भी साथ में मिलकर इसको डेवलप किया है। इस पिस्टल का जो वज़न है लगभग दो किलोग्राम से अंदर ही अंदर है, दो किलोग्राम से कम वज़न आपको देखने को मिलेगा। और इसको हम लोग फायर कर सकते हैं लगभग हंड्रेड मीटर्स की रेंज पर, सौ मीटर की रेंज तक यहाँ पर इसको फायर किया जा सकता है। इसका जो बैरल है वो आठ इंच का बैरल यहाँ पर देखने को मिलेगा और थर्टी थ्री राउंड्स मिलते हैं मैगजीन को लोड करने के लिए। दूसरा इसकी जो कॉस्ट है, एक पिस्टल की जो कॉस्ट है लगभग पचास हज़ार रुपये के आसपास पड़ेगी। ये बात भी यहाँ पर इस आर्टिकल में बताई जा रही है, ठीक है। आई होप आपको ये समझ में आ गया। तो बाकी जो अभी हम नॉर्मल पिस्टल्स इस्तेमाल कर रहे हैं उनको रिप्लेस करने का काम करेगी, क्यों, क्योंकि ये पिस्टल हम लोगों ने खुद बनाई है, ये इंडिजीनियसली इंडिया के अंदर बनाई गई है, जो कि कहीं ना कहीं आने वाले समय में काफ़ी चर्चा में आने वाली है। मशीन पिस्टल होती क्या है? ये एक मशीन पिस्टल है, है ना। तो मशीन पिस्टल का मतलब एक मकसद होता है कि ये छोटी होती हैं, छोटी के साथ साथ सेल्फ लोडिंग होती हैं, है ना। सेल्फ लोडिंग ऑटोमेटिक हैंडगन होती हैं, हाथ से चलाने वाली हैं, ऑटोमेटिक हैंडगन देखने को मिलती हैं। और जब हम इसको फायर करते हैं ना तो बिल्कुल यहाँ पर आप कह सकते हो हाई रेटिंग ऑफ फायर हम लोग को यहाँ पर इसका देखने को मिलता है, एक अच्छा रिजल्ट यहाँ पर इस पिस्टल से मिलता है बाकी नॉर्मल पिस्टल से अगर कंपैरिजन करें तो। तो एक बेस्ट पिस्टल की कैटेगरी में इसको रखा गया है। तो आपसे पूछा जाए रिसेंटली अस्मी न्यूज़ में था, ये अस्मी क्या है, और नीचे ऑप्शन में आपको दे दी जाए सैटेलाइट है या ये है कि कोई एक्साइज है या पिस्टल है, तो ध्यान रखना एक मशीन पिस्टल है। आगे आते हैं उसके बाद अगले न्यूज़ आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल भी काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट होने वाला है। आज आपको एक खास इन्फॉर्मेशन पता चलेगी। काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर ईपीएफओ और इसमें यहाँ पर जो ये ईपीएफओ और पीपीएफ ये सब क्या होता है, ये इसमें हम काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आपको आज यहाँ पे क्लैरिटी मिल जाएगी, सब कुछ अच्छे से समझ में आएगा कि आखिरकार एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन होता क्या है। तो अभी ईपीएफओ रिसेंटली न्यूज़ में आया है। न्यूज़ में आने का कारण क्या है, पहले हम इसको समझते हैं कि आखिरकार ये चर्चा में क्यों है। देखो, साल 2014 में हमारी केंद्र सरकार ने एक नोटिफिकेशन जारी किया था और ये बोला था कि जो ईपीएफओ के मेंबर हैं और उसके जो एम्प्लॉयर हैं, ये दोनों मिलकर क्या कर सकते हैं कि जो भी सैलरी इनको मिल रही है, ठीक है, मतलब जो भी एम्प्लॉय जो भी सैलरी कमा रहा है उसका 8.33% जो सैलरी है वो अपना इस पेंशन स्कीम के अंदर दे सकता है, क्योंकि अपना सैलरी में से थोड़ा अमाउंट इसमें जमा करेगा। जमा करते करते यहाँ पर जब जब वो नौकरी से रिटायर होगा तो वो यहाँ से उसको वो अमाउंट मिल जाएगा जो पीएफ कटता है ना, अब आप समझ रहे होंगे, इसी को हम लोग प्रोविडेंट फंड बोलते हैं। ये प्राइवेट कंपनीज के अंदर भी कटता है। प्राइवेट कंपनीज जहाँ पर 20 से ज़्यादा लोग सैलरी ले रहे हैं, अच्छी सैलरी ले रहे हैं, तो यहाँ पर उनका पीएफ कटता है। एक अमाउंट यहाँ पे काट कर इस ईपीएफ वाली ऑर्गेनाइजेशन में डाल दिया जाता है, ताकि यहाँ पर वो व्यक्ति जब रिटायर हो अपनी जॉब से तो उसके हाथ में एक अच्छा अमाउंट हो, ताकि वो अपने आगे की ज़िंदगी काट सके। तो उसी के लिए यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट जो है ईपीएफओ को लेकर, ईपीएफओ का कॉन्सेप्ट लेकर आया गया था। तो यहाँ पे बोला यह गया कि हम लोग क्या कर रहे थे कि ईपीएफओ के अंदर में इस पेंशन स्कीम को लेकर आए, कोई यहाँ पर लिमिट नहीं थी स्टार्टिंग में कि आप कितना भी यहाँ पर इस स्कीम के अंदर में अपना जो सैलरी है वो थोड़ा कटा के डाल सकते हो, है ना, ये बात यहाँ पे बोली गई थी। फिर कि जितना पैसा ज़्यादा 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 यहाँ पे लोग डालते रहेंगे तो इससे यहाँ पर एंड वक्त पर उनको पेंशन भी थोड़ी ज़्यादा मिलेगी। तो इसके यहाँ पर छः महीने की डेडलाइन रखी गई थी, फिर छः महीने की डेडलाइन को वापस से बढ़ा दिया, फिर वापस से बढ़ा दिया और फिर से अभी यहाँ पर बढ़ा दिया गया है, ठीक है। तो हायर पेंशन मिलने के काफ़ी चांसेस रहते हैं जब आप यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा पैसा रोज़ाना के बेसिस, सॉरी अपने मंथ के बेसिस पर डालोगे, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि इसके ऊपर ब्याज भी मिलेगा आने वाले समय पर। जब ये पैसा आप निकालोगे ना, जो भी आपका पीएफ कट रहा है तो उस पर सरकार जो है वो ब्याज भी आपको देगी, तो इंटरेस्ट उस पर मिलेगा। तो आप ज़्यादा अगर रोज़ाना ज़्यादा आप अपनी सैलरी में से कटा कर डाल रहे हो तो आपको ज़्यादा ब्याज मिलेगा। तो उसकी डेट को यहाँ पर थोड़ा और एक्सटेंड कर दिया गया है आने वाले चार महीनों के लिए, उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है, ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। लेकिन एग्जामिनेशन जो आपसे पूछा जाएगा ना, वो डायरेक्टली ईपीएफओ के बारे में पूछा जाएगा कि आखिरकार ये एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन है क्या। देखो, ईपीएफओ एक स्टैचुरी बॉडी है, इसको एक एक्ट के माध्यम से बनाया गया है। उस एक्ट का नाम है employees provident funds and miscellaneous act 1952। इस एक्ट के माध्यम से हम लोगों ने इस पर्टिकुलर बॉडी को बनाया। ये बॉडी किसके कंट्रोल में आती है, तो ये आती है union ministry of labour and employment के अंदर में, यानी श्रम मंत्रालय के अंदर में यहाँ पर इस बॉडी को रखा गया है। इसके स्ट्रक्चर की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे ये जो एक्ट है पूरा का पूरा और जितनी भी स्कीम है ये सब एडमिनिस्टर की जाती है ट्राइपार्टाइट बोर्ड के माध्यम से। मैं आपको एक बात समझाता हूँ, ईपीएफओ के अंदर तीन लोगों का बहुत बड़ा रोल होगा और वो तीन रोल तीन लोग कौन कौन होंगे? एक तो होगी सरकार, सरकार में हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट दोनों होंगे, एक होगा एम्प्लॉयर और एक होगा एम्प्लॉयज़, है ना। एम्प्लॉयर मतलब जो नौकरी दे रहा है, एम्प्लॉय मतलब जो उसकी नौकरी कर रहा है, ठीक है। ये सब कुछ यहाँ पर आप कह सकते हो चेयर किया जाता है हमारी union ministry of labour and employment के माध्यम से। तो यहाँ पर जो ईपीएफओ है ना, इसको ही हमारी जो लेबर मिनिस्ट्री एंड एम्प्लॉयमेंट है वही यहाँ पर इसको एक तरीके से मेंटेन करके चल रही है। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, जब भी हम लोग बात करें एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड की, ठीक है ना, ईपीएफ की, तो ये एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड क्या होता है? प्रोविडेंट फंड आपको पता होगा, मैंने जैसे बताया कि एक इंसान अभी यहाँ पे काम कर रहा है, नौकरी कर रहा है, कुछ उसको सैलरी मिल रही है, तो यहाँ पे वो क्या करेगा, अपने सैलरी में से कुछ कुछ हिस्सा उसका कटता रहेगा हर महीने और वो जमा होता रहेगा और उस पर यहाँ पर इंटरेस्ट भी इकट्ठा होता रहेगा, ब्याज भी मिलता रहेगा। और एक समय बाद जब वो नौकरी से रिटायर होगा तो वो ये सारा का सारा अमाउंट जो उसका इकट्ठा हुआ है ज़िंदगी भर में, वो सारा अमाउंट उसको मिल जाएगा, ताकि आगे बुढ़ापे के लिए यहाँ पर वो अपना अच्छा सा अमाउंट कलेक्ट कर सके। बात क्लियर हो गई। तो ये चीज़ यहाँ पर होती है हमारे प्रोविडेंट फंड के अंदर में। तो इसमें एक होता है ईपीएफ, क्या होता है? एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड, जहाँ पर जो बेसिकली नौकरी करने वाले लोग हैं उनके लिए ऑप्शन होता है। एक होता है पीपीएफ यानी कि पब्लिक प्रोविडेंट फंड। जो पीपीएफ होता है ये किसके लिए होता है? ये यहाँ पर उन व्यक्तियों के लिए होता है जो कि कोई बिजनेस कर रहे हैं, यानी कि आम पब्लिक जो है, आम पब्लिक जो है, आपको मैं हूँ, हम लोग भी यहाँ पर इसके अंदर पैसा डाल सकते हैं पब्लिक प्रोविडेंट फंड के अंदर में, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। बस खाली इसके आगे एम्प्लॉय लगा है, इसके आगे पब्लिक लगा है। एम्प्लॉय मतलब यहाँ पर जो नौकरी कर रहा है उसके लिए ये वाला फंड बनाया गया है। पीपीएफ यहाँ पर जो बेसिकली पब्लिक है नॉर्मल, उनके लिए यहाँ पे फंड बनाया गया है। अब होता यह है कि ईपीएफ के लिए यहाँ पे मतलब देखोगे ना, जो इनको पैसा जमा करना है उसके लिए पूरा का पूरा यहाँ पर एक बॉडी बना दी गई जिसको हम लोग बोलते हैं employment provident fund organisation, EPF. आज के समय पर एक बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन ये बन चुकी है, काफ़ी सारे लोग इसका एग्जामिनेशन भी देते हैं, इसका पेपर भी देते हैं, आपको पता होगा, है ना। तो ईपीएफओ का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। तो ये ईपीएफओ कौन मैनेज करता है, कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर में आता है, ये आपको समझ में आ गया। तो एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड स्कीम क्या है ये भी आपको समझ में आ गया। बाकी ईपीएफ और पीपीएफ में क्या डिफरेंस है ये भी आपको समझ में आ गया, है ना, कि आप यहाँ पे जो भी आपके सैलरी आ रही है उसका बारह परसेंट आप यहाँ पे ईपीएफ के अंदर कटाते रहोगे और लास्ट में जब आप नौकरी छोड़ोगे आपका रिटायरमेंट हो जाएगा तो उसके बाद आपको कुछ पैसा मिल जाएगा। उस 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 पैसे के ऊपर यहाँ पे सरकार कोई टैक्स भी नहीं लेगी, आपको ये भी फ़ायदा होगा। प्लस यहाँ पे अगर आपको अर्जेंटली वो पैसा निकालना है तो आप पाँच साल बाद, जैसे कि घर में कोई शादी हो या कुछ फीस देनी है किसी की, तो उसके बेसिस पर आप यहाँ पर पाँच साल बाद वो पैसा निकाल भी सकते हो। ऐसे ही पीपीएफ में होता है, लेकिन पीपीएफ में अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे कि हर एक व्यक्ति के लिए इसको बेसिकली अलाउ कर रखा है, है ना, जो पब्लिक है उनके लिए यहाँ पर मेजरली इसको अलाउ कर रखा है, ये एक चीज़ है। दूसरा यहाँ पर एक और बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, कवरेज की बात करें तो ये स्कीम किस किस को फ़ायदा देती है। देखो ये जो स्कीम है ना, ये ऑफर की जाती है ईपीएफओ के थ्रू, यानी कि एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू, ये जो बॉडी बनाई है इसके थ्रू। ये इंडियन वर्कर्स को भी कवर करती है, यानी भारत के अंदर जितने काम करने वाले लोग हैं वो सब यहाँ पर इसका बेनिफिट, इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। साथ ही साथ में ये इंटरनेशनल वर्कर्स को भी कवर करता है। अब आप कहोगे बाहर का जितने भी लोग हैं उनको सबको कवर करता है, नहीं, बाहर के किसी देश के साथ में अगर ईपीएफओ ने कोई बायलैटरल एग्रीमेंट साइन किया है, बाहर की कोई कंट्री है उसके साथ में हमारे ईपीएफओ ने कोई एग्रीमेंट साइन कर लिया है, तो उस देश के लोग भी यहाँ पर ईपीएफओ में पैसा डाल सकेंगे, ठीक है ना। तो I hope आपको यहाँ पर ये बात समझ में आ चुकी है, वो लोग भी यहाँ पर ईपीएफओ में पैसा डाल सकेंगे, लेकिन जिसके साथ में ईपीएफओ ने एक बायलैटरल एग्रीमेंट को साइन किया होगा वही देश, ठीक है। तो मतलब इंडियन वर्कर और इंटरनेशनल वर्कर्स के लिए ये ईपीएफओ है। इंडियन वर्कर्स के लिए कोई कंडीशन नहीं है, इंटरनेशनल वर्कर्स के लिए ये कंडीशन रखी गई है जो अभी हम लोगों ने यहाँ पर समझा है, ठीक है। आगे आते हैं उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर बात की जा रही है कान्हा टाइगर रिजर्व के बारे में, काफ़ी चर्चा में, और डिस्कस करते हैं इसके पीछे क्या है कारण। हाल ही में यहाँ पर एक नई स्टडी फाउंड करी गई है और उस नई स्टडी के अंदर ये पता चलता है कि बहुत सारी एलियन इन्वेजिव प्लांट स्पीशीज़ जो है ना वो कान्हा टाइगर रिजर्व के अंदर बहुत तेज़ी से बढ़ती जा रही हैं। आपको पता होगा प्लांट की स्पीशीज़ की जब हम लोग बात करते हैं तो कुछ ऐसी प्लांट की प्रजातियां होती हैं जो कि हमारे यहाँ की नहीं है, वो हमारे देश की है नहीं, उस एरिया में वो बिलोंग नहीं करती हैं। लेकिन जब वो उस एरिया में बढ़ने लगती हैं, कैसे जैसे जब उस एरिया में वो ग्रो करती हैं तो वो काफ़ी तेज़ी से फैलने लगती हैं और फैलते फैलते यहाँ पर जो वहाँ पे लोकल जो प्लांट पाए जाते थे, पेड़ पौधे पाए जाते थे, उनको यहाँ पे नुकसान पहुँचाने लगती हैं। वही यहाँ पर केस होता है इस इन्वेजिव एलियन स्पीशीज़ के अंदर में। अभी मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। तो न्यूज़ यहाँ पर क्या है कि एक रिसर्च पेपर पब्लिश होता है, उस रिसर्च पेपर के अंदर ये बताया गया है कान्हा टाइगर रिजर्व के अंदर में बहुत सारे जो alien plant bio alien plant species हैं वो यहाँ पर फैल चुकी हैं, यानी कि वो स्पीशीज़ जो है ना कान्हा टाइगर रिजर्व में नहीं पाई जाती हैं, वो कहीं बाहर से यहाँ पर पेड़ों की प्रजातियाँ पहुँची हैं वहाँ पर और उन पेड़ों की प्रजातियों ने अपने आप को बहुत ज़्यादा फैला दिया है और वो कहीं ना कहीं वहाँ के जो लोकल एनवायरनमेंट है उसको नुकसान पहुँचाती हुई नजर आ रही हैं। तो इन एलियन प्लांट्स के अंदर में कौन कौन से हैं, लेंटाना कैमरा है, देन उसके बाद में पार्थेनियम है, देन उसके बाद में हाइस्टोरोफोरस है, देन उसके बाद में प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा है। तो ये अलग अलग नाम दिए गए हैं, तो नाम ध्यान रखना, आपसे दिया जा सकता है नाम और पूछा जा सकता है ये सब क्या है, तो बताना है ये सब यहाँ पर एलियन प्लांट्स है जो कि यहाँ पर बाहर से आए हुए हैं और किसी एक लोकल एरिया में अगर फैलने लगे तो काफ़ी तेज़ी से बढ़ने लगते हैं और उस लोकल एरिया के जो भी प्लांट्स हैं उनको यहाँ पर डैमेज करने लगते हैं। तो ये यहाँ पर ये स्पीशीज़ आज के समय पर कान्हा टाइगर रिजर्व के अंदर बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही हैं और वहाँ के जो भी प्लांट्स के बीच में रिचनेस है, जो भी वहाँ पर न्यूट्रिएंट्स पाया जाता है मिट्टी के अंदर, वो सब यहाँ पर ख़त्म होता चले जा रहा है इन्हीं प्लांट्स की वजह से, ऐसा यहाँ पर बताया जा रहा है। I hope आपको ये क्लियर हो चुका है। तो धीरे धीरे यहाँ पर जो ये इन्वेजन होता है ना, धीरे धीरे जो ये एलियन प्लांट स्पीशीज़ होती हैं ये क्या करती हैं, हमारे प्लांट की पॉपुलेशन को ख़त्म कर देती हैं, उनको डिप्लीट, उनको यहाँ पर ख़त्म कर देती हैं, जैसे मैंने आपको बताया।
बात क्लियर हो गई। तो ये सब कहाँ पे हो रहा है, कान्हा टाइगर रिजर्व के अंदर। तो एक चीज़ तो आपको ये क्लियर हो गई। तो करंट इशू में आपने बस खाली इनके नाम ध्यान रखना है, आपसे पूछा जा सकता है ये ये चीज़ें हैं और ये सब क्या हैं, तो बता देना ये सब एलियन प्लांट स्पीशीज़ हैं। दूसरा, कान्हा टाइगर रिजर्व के कुछ फैक्ट्स यहाँ पे जान लेना, क्योंकि डायरेक्टली एग्जामिनेशन में यहाँ से भी सवाल बन सकता है। कान्हा टाइगर रिजर्व आपको मध्य प्रदेश में स्थित देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको ये इंडिया का मैप नजर आएगा, ये रहा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में आपको जस्ट नीचे ये कान्हा टाइगर रिजर्व देखने को मिल जाता है, ठीक है। ये जो टाइगर रिजर्व है लगभग 940 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में पूरी तरह से फैला हुआ है। मध्य प्रदेश के दो डिस्ट्रिक्ट में ये फैला हुआ है, मांडला और बालाघाट, ठीक है। कान्हा जो है ना, ये जो टाइगर रिजर्व है ये साल फॉरेस्ट के लिए बहुत ज़्यादा जाना जाता है, तो आपसे डायरेक्टली सवाल बन सकता है कौन सा फॉरेस्ट, मतलब Kanha is best known for its evergreen sal forest. जो यहाँ पर साल जंगल मिलता है ना, तो वो जंगल कहीं ना कहीं यहाँ पर आप कह सकते हो एक पहचान बना हुआ है कान्हा टाइगर रिजर्व की, तो ध्यान रखना इसके बारे में। बाकी फोना की बात करें, जानवरों की बात करें, तो यहाँ पे बारहसिंगा, टाइगर, लेपर्ड, उसके बाद में यहाँ पर ये एक तरीके से ढोले और बियर, गौर, इंडियन पाइथन, ये सारे जो जानवर हैं वो यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। तो प्लांट्स के बारे में जान लिया। साल फॉरेस्ट जो साल के जंगल हैं वो सबसे ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिलेंगे। दूसरा यहाँ पर कौन कौन से जानवर मिलते हैं वो हमने समझा। तीसरा कहाँ पर है, मध्य प्रदेश के अंदर है, ये चीज़ समझ लेना बस। आगे आते हैं उसके बाद अगले इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल बात करता है भोज वेटलैंड के बारे में, ये भी काफ़ी चर्चा में है। देखो यार, मैं आर्टिकल जो भी पढ़ा रहा हूँ ना आपको बिल्कुल क्रिस्प वे में कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे कुछ भी फालतू कुछ भी नहीं रखा गया है, केवल और केवल काम की चीज़। न्यूज़ क्या है और उसका बैकग्राउंड डेटा, फिर न्यूज़ बैकग्राउंड डेटा, न्यूज़ और बैकग्राउंड डेटा, बस इस तरीके से मैंने यहाँ पे कवर करने की कोशिश की है, ठीक है। तो भोज वेटलैंड अभी न्यूज़ में है, तो न्यूज़ में रहने के पीछे का कारण क्या है आओ उसको समझते हैं। तो हाल ही में जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है, ठीक है, जो कि हमारे वातावरण को प्रोटेक्शन देने की बात करता है और उसकी सुरक्षा करने की बात करता है, हमारे एनवायरनमेंट को प्रोटेक्शन देने की बात करता है। तो नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने क्या किया, हमारे सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड और मध्य प्रदेश पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को डायरेक्ट किया। इनसे यहाँ पर बोला कि देखो जो भोज वेटलैंड है ना, जो ये पानी का पूरा का पूरा लेक आपको देखने को मिलेगा, तो इस वेटलैंड के अंदर में जो भी यहाँ पर जहाज़ चल रहे हैं, क्रूज वेसल चल रही हैं, इसकी वजह से बहुत सारा पोल्यूशन हो रहा है। तो उस पोल्यूशन को थोड़ा सा आप मॉनिटर करो, उस पोल्यूशन को देखो, उन एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करो, क्योंकि अगर आप ऐसा ही करते रहोगे तो कहीं ना कहीं इससे जो पूरा वेटलैंड है वो यहाँ पर बर्बाद हो जाएगा। तो ये जो क्रूज बोट चल रही हैं यहाँ पर, ये कहीं ना कहीं डीजल के ऊपर चल रही हैं और इसके चक्कर में और ज़्यादा पोल्यूशन भी हो रहा है और इससे डायरेक्टली जो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है 1986 का, उसका वोलेशन भी हो रहा है। तो इस चीज़ को यहाँ पर देखने के लिए मध्य प्रदेश कंट्रोल बोर्ड से यहाँ पर बोला है एनजीटी ने कि भैया थोड़ा सा एनवायरनमेंट का भी ख्याल रखा जाए और ये जो वेटलैंड है पूरा का पूरा इसका ख्याल रखा जाए, यहाँ पे पोल्यूशन को थोड़ा सा कम किया जाए।
ठीक है, ये वेटलैंड कहाँ पर है? अगेन मध्य प्रदेश में। इससे पहले कान्हा टाइगर रिजर्व पड़ा था, वो भी मध्य प्रदेश में, ध्यान रखना। तो यहाँ पर आपको मध्य प्रदेश देखने को मिलेगा। ये बिल्कुल बीचों बीच में आपको ये भोज वेटलैंड नजर आएगा। एक वेटलैंड आपको पता है एक ऐसा ज़मीन का ऐसा जिसके ऊपर पानी प्रेजेंट है, है ना, वहाँ पे लेक, रिवर कुछ भी ऐसा हो सकता है। बाकी यहाँ पर ये जो लेक्स आपको देखने को मिलती हैं ना, यहाँ पर बहुत ज़्यादा भारी मात्रा में डाइवर्सिटी है, अलग अलग माइक्रोफाइट्स, फाइटोप्लैंक्टन, जू प्लैंक्टन जैसी चीज़ें मिलती हैं, प्लस मछलियों की अलग अलग प्रजातियाँ मिलती हैं। काफ़ी सारी जो बर्ड्स है वो यहाँ पर उड़कर आती हैं, काफ़ी समय तक रुकती हैं। देन उसके बाद में इस पूरे के पूरे भोज वेटलैंड को हमने एक रामसर साइट डिक्लेयर कर रखा है। साल 2002 में इसको रामसर साइट का टैग भी मिल गया था। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। दूसरा, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 क्या है, आओ इसको समझते हैं। देखो ये जो एक्ट है इसका मकसद है, नाम से ही पता चल रहा है, हमारे एनवायरनमेंट को इम्प्रूव करना, एनवायरनमेंट के अंदर सुधार करना और एनवायरनमेंट की सुरक्षा करना, ये इसका एक मेजर टारगेट है। और इसका एक मेन फीचर यहाँ पर यह है कि जो कोई भी व्यक्ति है ना, वो यहाँ पर मतलब उसको परमिशन ना देना कि वो पोल्यूशन पोल्यूशन फैलाए, है ना, प्रदूषण फैलाए, तो उसको यहाँ पर रोकने का काम भी करता है हमारा एनवायरनमेंट एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986। तो ये क्या है न्यूज़, क्यों है न्यूज़, ये आपको समझ में आ गया। दूसरा, भोज वेटलैंड के बारे में चर्चा की थी तो भोज वेटलैंड समझ में आ गया। आपसे डायरेक्टली लोकेशन पूछी जाएगी कि भोज वेटलैंड कौन से राज्य में, डायरेक्टली ऐसी सवाल बनाए जो भी पहले बनाए, तो भोज वेटलैंड डायरेक्टली पूछा जाएगा, तो बता देना वो मध्य प्रदेश के अंदर में है। दूसरा एक रामसर साइट है, 2002 में यहाँ पर इसको रामसर साइट डिक्लेयर कर दिया गया था। रीज़न क्या है वो हम लोगों ने यहाँ पे समझ लिया। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर आते हैं। यह है यहाँ पर रिहैब प्रोजेक्ट के बारे में। तो क्या है रिहैब प्रोजेक्ट, शुरू करते हैं। रिहैब, रिहैब की फुल फॉर्म क्या है? Reducing elephant human attacks using bees. ठीक है, क्या करना, जो एलिफेंट ह्यूमन अटैक है आपको पता होगा, जो हाथी हैं और जो इंसान है इनके बीच में कई बार संघर्ष होने लगता है। हाथी अपना जब जंगल छोड़कर बाहर निकल जाता है ना, तो मान लो यहाँ पर किसी खेत में घुस गया, उसने वहाँ की फसल बर्बाद कर दी, तो जो फार्मर है वो क्या करेगा, वो बेसिकली यहाँ पर उस हाथी को निकालने की कोशिश करेगा उस खेत से। तो इससे यहाँ पर क्या होगा, इनके बीच में काफ़ी बार लड़ाइयाँ हो जाएंगी, संघर्ष होने लगेगा और उसके बेसिस पर कई बार इंसान की जान चली जाती है, कई बार हाथी की जान चली जाती है। ऐसा कोई भी केस हो सकता है, बहुत सारे अलग अलग केस देखने को मिल सकते हैं। तो इसी में हम लोगों ने एक प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया जिसका नाम है रिहैब। थोड़ा पुराना प्रोजेक्ट है और इस प्रोजेक्ट के तहत क्या होगा कि हम एलिफेंट और ह्यूमन का जो ये कॉन्फ्लिक्ट है इसको हम रोक सकते हैं। कैसे रोकेंगे समझेंगे। तो रिहैब का फुल फॉर्म ही है reducing elephant human attack using bees. मधुमक्खी का इस्तेमाल करके हम हाथी और इंसान की लड़ाई को रोक सकते हैं, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। कैसे समझेंगे, तो हाल ही में यहाँ पर पहले न्यूज़ समझेंगे आखिरकार खबर क्या है, क्यों हम डिस्कस कर रहे हैं। तो हाल ही में जो KVIC है, Khadi and village industry commission, तो इसके जो चेयरमैन हैं इन्होंने क्या किया, रिसेंटली लगभग 200 बी बॉक्स जो है ना वो डिस्ट्रीब्यूट करें।
जिसमें मधुमक्खी पालते हैं ना, उस प्रकार के जो बॉक्स हैं वो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट कर दिए गए हैं कर्नाटका के अंदर में इस रिहैब प्रोजेक्ट के तहत, ताकि यहाँ पर इन बॉक्सेस को यूज़ करके हम लोग क्या कर सकें, हम लोग यहाँ पर हाथी को जंगल से बाहर ना निकलने दे सकें, ठीक है ना। और इस बॉक्सेस के अंदर मधुमक्खी होंगी और वही मधुमक्खी हाथियों को रोकेंगी, क्योंकि ये फैक्ट है मधुमक्खी की आवाज़ से हाथी तुरंत पीछे भागता है, ठीक है ना। उससे उस मधुमक्खी की आवाज़ से हाथी काफ़ी ज़्यादा परेशान रहता है, तो वो आगे यहाँ पर भागने की कोशिश नहीं करता, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। तो रिहैब प्रोजेक्ट में हम लोग क्या करते हैं, बी फेंसिंग कर देते हैं। आप यहाँ पर ये देखोगे इस प्रकार से यहाँ पर मान लो ये जंगल है, इसके अंदर हाथी रहते हैं और होता यह है नॉर्मली ये हाथी यहाँ से निकल जाएगा। एक नॉर्मल जो फेंसिंग होती है ना तो उसको तोड़ ताड़ के निकल जाता है बाहर, और बाहर निकलेगा तो ह्यूमन के साथ में वो कॉन्फ्लिक्ट नज़र आता है। तो इसको रोकने के लिए एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है बी फेंसिंग का। यहाँ पर आप देख पाओगे इस प्रकार से हमने क्या किया, मधुमक्खी वाले जो ये डब्बे हैं ना, इस डब्बों को हम लोगों ने यहाँ पे लटका दिया और एक तार को सब में बांध दिया, एक तार से यहाँ पर इन सबको कनेक्ट कर दिया। हाथी यहाँ पे निकलेगा भी ना तो इन तार को हिला देगा, जैसे इन तार को हिलाएगा यहाँ पे मधुमक्खी बाहर आ जाएगी। और ये जो साउंड है मधुमक्खी की वो हाथी को बिल्कुल नहीं पसंद है, और इसी के बेसिस पर यहाँ पे वो आगे ना जाने की बजाय वो पीछे वापस से जंगल में चले जाएगा। इसी को हम लोग बोलते हैं क्या, इसी को बोलते हैं रिहैब। रिहैब मतलब एलिफेंट ह्यूमन का अटैक कम किया जाएगा इस रिहैब प्रोजेक्ट के माध्यम से, और रिहैब में हम लोग बीज यानी मधुमक्खी का यूज़ करते हैं। I hope आपको यहाँ पर यह बात क्लियर हो चुकी है। ये कॉस्ट इफेक्टिव तरीका है, बहुत सस्ता तरीका है, इसमें कुछ है नहीं, यहाँ पर केवल और केवल मधुमक्खियों का यूज़ हो रहा है और इससे हम लोग ह्यूमन वाइल्ड कॉन्फ्लिक्ट्स को रोक सकते हैं, काफ़ी सारे हाथियों की जान बचा सकते हैं, इवन काफ़ी सारे इंसान की जान भी बता सक, बचा सकते हैं। तो ये जो रिहैब प्रोजेक्ट है ये एक इनिशिएटिव है जो कि Khadi and village industry commission के अंदर में स्टार्ट किया गया था। ये बात भी आप लोग को ध्यान में रखनी है। अब बड़ी देर से हमने एक बॉडी के बारे में चर्चा की है, खादी विलेज इंडस्ट्री कमीशन, ये क्या है KVIC, थोड़ा सा जान लेते हैं, ये भी रेलिवेंट है। तो ये एक स्टैचुरी बॉडी है, अगेन इसको हमने एक कानून के माध्यम से बनाया है, और वो कौन सा कानून है, वो एक्ट है Khadi and village industries commission act 1956। ये जो KVIC है ना, इसका काम क्या है, इसका काम यहाँ पर है कि जो भी यहाँ पर खादी है उसका पूरी तरह से प्रमोशन करना, भारत के अंदर में उसका पूरी तरह से प्लानिंग करना, उसको लेकर जितने भी प्रोग्राम्स हैं वो यहाँ पर इंप्लीमेंट करना, ये यहाँ पर इसका सारा का सारा जो टारगेट है वो रहता है। ये जो बॉडी है, आपसे ये पूछा जा सकता है KVIC कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में काम करती है, तो ministry of micro and small medium enterprises, यानी आप जिसको MSME के नाम से भी जानते हो ना, ये वाली बॉडी के अंदर में ये मिनिस्ट्री काम करती है। बात क्लियर हो गई, चलो आगे आते हैं। अब अगला टॉपिक है महाबली फ्रॉग के बारे में। ये मेंढक है। अभी आप कहोगे मेंढक कहाँ से लग रहा है, ये मेंढक ही है और इतना बड़ा मेंढक है, इतने बड़े साइज़ का, इसी वजह से इसका नाम महाबली फ्रॉग रखा गया है। अब महाबली फ्रॉग रिसेंटली चर्चा में है। अच्छा, एक स्लाइड शायद गायब हो गई है, ये न्यूज़ में था और वो स्लाइड मैं नहीं लेकर आया हूँ। चलो कोई बात नहीं, मैं डायरेक्टली आपको महाबली फ्रॉग के बारे में बता देता हूँ। इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जामिनेशन में यहाँ से सवाल बनेगा तो डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है।
महाबली फ्रॉग की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसको हम लोग जानते हैं पिग्नोस फ्रॉग के नाम से भी। किस नाम से? पिग्नोस फ्रॉग के नाम से भी यहाँ पर इसको जाना जाता है। बाकी वेस्टर्न घाट्स में ये फ्रॉग पाए जाते हैं। कहाँ पर? जब आप लोग यहाँ पर इंडिया का मैप देखोगे नीचे से इस प्रकार से, तो यहाँ पर आपको वेस्टर्न घाट्स नजर आएंगे और इधर ईस्टर्न घाट्स। तो इधर वेस्टर्न घाट्स में ही केवल और केवल यहाँ पर यह महाबली फ्रॉग देखने को मिलता है, ध्यान में रखना है, ठीक है ना। बाकी यहाँ पे आप देखोगे तो जो नॉर्मल फ्रॉग होता है ना, उस नॉर्मल फ्रॉग से इसके हाथ पैर थोड़े छोटे छोटे देखने को मिलेंगे। दूसरा, ये अपने आप को हमेशा मिट्टी के अंदर में रखेगा पूरे साल, और जब इसको अंडे देने होंगे तब यहाँ पर ये बाहर निकल कर आएगा, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट चीज़, इसका कंजर्वेशन स्टेटस क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यानी कि इसको हम किस प्रकार से प्रोटेक्शन दे रहे हैं। तो आईयूसीएन कैटेगरी में इसको नियर थ्रेटेंड कैटेगरी में रखा गया है। नियर थ्रेटेंड मतलब बिल्कुल खतरे के जस्ट पास में ही है ये वाला फ्रॉग, तो इस वजह से इसको नियर थ्रेटेंड कैटेगरी में रखा गया है। मतलब इसकी संख्याएं लगातार खतरे में है और बिल्कुल और ज़्यादा खतरे में पहुंच सकती हैं अगर हमने यहाँ पर इसकी सुरक्षा नहीं करी है तो। तो महाबली फ्रॉग क्या है, कहाँ पर पाया जाता है और प्लस यहाँ पर इसका कंजर्वेशन स्टेटस क्या है, बस खाली इतनी सी बात यहाँ पर आपने एग्जामिनेशन के लिए ध्यान में रखनी है। तो ये था ओवरऑल आज का हमारा डिस्कशन। आई होप आपको मज़ा आ चुका होगा, बहुत कुछ आपने जाना होगा, केवल और केवल काम की बात, ठीक है। इस वजह से यहाँ पर इसको टू द पॉइंट एनालिसिस में मैं बोलता हूँ। बाकी अब जितना भी आपने यहाँ पर अच्छे से लेक्चर के अंदर में सुना है ना, उसको टेस्ट करने का समय आ चुका है। अब जितने भी क्वेश्चंस होंगे ये सारे के सारे पहले मैं आपको क्वेश्चंस बताता रहूँगा, फिर उसके आंसर्स भी एक साथ दूंगा, लेकिन जब मैं क्वेश्चन आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ ना तो इसके आंसर आप सभी को देने हैं। तो अब यहाँ पे हम लोग प्रीलिम्स के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि अभी मतलब प्रीलिम्स के लिए क्वेश्चन बन सकते हैं, कैसे बन सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो आपका अब टेस्ट लिया जाएगा और टेस्ट में आपका जितना भी स्कोर आता है, जितना भी स्कोर आता है वो स्कोर नीचे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर से लिख देना। तो पहला क्वेश्चन बोलता है, which one of the following countries does not have a land boundary with Egypt. इन चारों देशों में से कौन सा एक ऐसा देश है जो कि इजिप्ट के साथ में अपनी लैंड के माध्यम से बाउंड्री नहीं शेयर करता, बाउंड्री को कनेक्ट नहीं करता है, ठीक है ना। ये बात आपको बतानी है और अभी हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ा भी था, याद आ रहा होगा, है ना। तो लीबिया, सीरिया, सूडान, इजराइल, मैंने आपको बताया था कि जो मिडिल ईस्ट है उसके साथ में भी यहाँ पर बाउंड्रीज को शेयर कर रहा है, है ना, तो वो चीज़ें हमने डिस्कस की थी। तो लीबिया, सीरिया, सूडान, इजराइल, बताओ इजिप्ट किसके साथ में बाउंड्रीज को शेयर नहीं करता है, इसका सही उत्तर। आगे आते हैं उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल बात करता है निकाह हलाला के बारे में, अभी हमने डिस्कस किया था। तो निकाह हलाला के रेफरेंस में आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, ये जो टर्म है निकाह और हलाला, ये दोनों के दोनों अरेबिक टर्म्स हैं, क्या ये स्टेटमेंट सही है? दूसरा, जो Muslim women protection of rights on marriage act 2019 है, इसके तहत निकाह हलाला को भारत में लीगलाइज कर रखा है, एक मान्यता दी गई है, क्या ये बात सही है? तो बताओ दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन ए बोलता है one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं।
आगे आते हैं उसके बाद अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये बात करता है चार्जशीट को लेकर। अभी मैंने आपको एफआईआर और चार्जशीट के बीच का डिफरेंस भी समझाया था। तो चार्जशीट के रेफरेंस में आपको फिर से दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, सही नहीं है, ठीक है ना, नॉट करेक्ट पूछा गया है, ध्यान से पढ़ना क्वेश्चन को। तो पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो एक चार्जशीट है एक रिपोर्ट है जो कि पुलिस ऑफिसर तैयार करता है इन्वेस्टिगेशन करने के बाद में, एक केस की तहकीकात करने के बाद में यहाँ पर इस रिपोर्ट को तैयार किया जाता है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो चार्जशीट है इसको यहाँ पर एक इन्वेस्टिगेशन एजेंसी तैयार करती है इंडिया में और इसको हम लोग पब्लिक डॉक्यूमेंट की तरह देखते हैं और इसको पब्लिक डोमेन में लेकर आना ज़रूरी है, पब्लिक के सामने रखना ज़रूरी है। क्या ऐसा है? बताओ कौन सा ऑप्शन सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं उसके बाद यहाँ पर अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये बात करता है असमी के बारे में, अभी आपने पढ़ा था। तो बताना है which of the following best describe Asmi recently in news. Asmi जो है ना ये क्या है, इस नाम की कोई चीज़ रिसेंटली न्यूज़ में थी, बताओ वो क्या थी। ऑप्शन ए एक आर्टिलरी गन सिस्टम है, ऑप्शन बी एक एयर डिफेंस सिस्टम है, ऑप्शन सी एक लेजर गाइडेड बॉम्ब है या फिर ऑप्शन डी एक मशीन पिस्टल है। बताओ इसका सही आंसर क्या है। बहुत सरल सा क्वेश्चन है, किसी का भी ये वाला क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। आगे आते हैं उसके बाद, देन उसके बाद में एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में चर्चा की जा रही है, अभी हमने डिस्कस किया था। ईपीएफओ के रेफरेंस में आपको अगेन दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट, जो एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन एक स्टैचुरी बॉडी है और इसको हमने एक एक्ट के माध्यम से बनाया है, उस एक्ट का नाम है employees provident funds and miscellaneous act 1952। दूसरा स्टेटमेंट, ये जो स्कीम है ना, मतलब कुछ स्कीम्स यहाँ पर ईपीएफओ ऑफर करता है, जो ईपीएफओ स्कीम्स को ऑफर करता है वो केवल और केवल इंडियन वर्क्स को, इंडियन वर्कर्स को ही कवर करता है। तो मतलब कहने का है ईपीएफओ के अंदर में केवल और केवल इंडियन वर्कर्स को ही कवर किया जाता है। ऐसा है क्या? बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं उसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो हमारा बात करता है कान्हा टाइगर रिजर्व को लेकर। तो कान्हा टाइगर रिजर्व के रेफरेंस में अगेन आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला statement, Kanha tiger reserve situated है मध्य प्रदेश के अंदर में, मध्य प्रदेश राज्य में यहाँ पर कान्हा टाइगर रिजर्व स्थित है। दूसरा स्टेटमेंट, इसको हम लोग एवरग्रीन साल फॉरेस्ट के लिए भी जानते हैं, यानी कि कान्हा टाइगर रिजर्व जाना जाता है अपने एवरग्रीन साल फॉरेस्ट के लिए, साल के जंगल यहाँ पर पाए जाते हैं। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं उसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है भोज वेटलैंड के बारे में, अभी डिस्कस किया था। भोज वेटलैंड जो कि रिसेंटली न्यूज़ में देखने को मिला है, ये कौन से राज्य में आपको देखने को मिलेगा? मध्य प्रदेश, केरला, गुजरात या फिर इनमें से कोई नहीं। बताओ इसका आंसर, किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है और काफ़ी बार मैंने आपको यहाँ पर आज के वीडियो में इसके बारे में बताया है।
फिर एक क्वेश्चन आता है खादी विलेज और इंडस्ट्री कमीशन के बारे में। तो Khadi and village industry commission को लेकर आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। अगेन बताओ कौन सा सही स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट, ये जो कमीशन है ये हमारी union ministry of micro small and medium enterprise यानी कि एमएसएमई के अंडर में काम करता है। दूसरा, ये एक बेसिकली स्टैचुरी बॉडी है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं उसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बात करता है महाबली फ्रॉग के बारे में। तो महाबली फ्रॉग के रेफरेंस में आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट, ये महाबली फ्रॉग केवल और केवल ईस्टर्न घाट्स में पाया जाता है। दूसरा स्टेटमेंट, इस महाबली फ्रॉग को हम लोगों ने आईयूसीएन रेड लिस्ट में नियर थ्रेटेंड कैटेगरी में रखा हुआ है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। तो ये थे हमारे आज के सारे के सारे क्वेश्चंस, और कितना स्कोर आया है नीचे कमेंट सेक्शन में आप बताओगे तब जब मैं आपको सारे आंसर्स बता दूंगा। तो अभी तो जितने भी क्वेश्चन आप लोगों ने कर लिए हैं उसके हिसाब से यहाँ पे ध्यान में रखना। अब मैं आपको सारे के सारे आंसर्स बताता हुआ चलूँगा और बिल्कुल लास्ट वाले क्वेश्चन हम लोग सारे आंसर्स को देखते हुए चलेंगे। सबसे आखिरी क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था महाबली फ्रॉग को लेकर, तो अभी यहाँ पर हमने डिस्कशन किया था थोड़ी देर पहले, जो बड़ा सा मेंढक दिख रहा होगा ब्राउन कलर का। तो महाबली फ्रॉग को लेकर जो दो स्टेटमेंट है, पहला स्टेटमेंट बोलता है ये फ्रॉग केवल और केवल ईस्टर्न घाट्स में मिलता है, गलत है। क्यों? मैंने आपको बताया था ड्रॉ करके ये फ्रॉग केवल और केवल वेस्टर्न घाट्स के अंदर पाए जाते हैं, केवल और केवल वेस्टर्न घाट्स में। तो पहला स्टेटमेंट तो हो गया रॉन्ग। दूसरा स्टेटमेंट, इसको आईयूसीएन के अंदर में नियर थ्रेटेंड स्पीशी के अंदर में रखा गया, ये बिल्कुल सही है। हाँ, हमने आईयूसीएन में इसको नियर थ्रेटेंड कैटेगरी में रखा हुआ है। नेक्स्ट पर्टिकुलर यहाँ पर क्वेश्चन खादी और विलेज इंडस्ट्री कमीशन को लेकर पूछा गया था। तो पहला स्टेटमेंट केवीआईसी को लेकर यह बोलता है कि ये माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज के अंडर में आने वाली बॉडी है, बिल्कुल सही बात है, एमएसएमई के अंडर में आती है। दूसरा एक स्टैचुरी बॉडी है, ये भी बिल्कुल सही बात है, हाँ एक स्टैचुरी बॉडी है। तो इसका सही आंसर हो गया option number C, both one and two statements are correct. अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है भोज वेटलैंड के बारे में। तो भोज वेटलैंड जो कि हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिली है, बताओ भोज वेटलैंड यहाँ पर कौन से राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के बारे में अभी हमने डिस्कशन किया था, भोज वेटलैंड आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बात करता है था कान्हा कान्हा टाइगर रिजर्व के बारे में। तो कान्हा टाइगर रिजर्व कहाँ पर है, ये भी आपको मध्य प्रदेश में नजर आएगा। इसको लेकर दो स्टेटमेंट दिए गए। पहला statement, Kanha tiger reserve situated है स्टेट ऑफ मध्य प्रदेश में, बता ही चुका हूँ, सही बात है, मध्य प्रदेश के अंदर आपको स्थित देखने को मिलेगा। दूसरा, इसको हम लोग एवरग्रीन साल फॉरेस्ट के लिए जानते हैं, यानी कि यहाँ पे साल के जंगल सबसे ज़्यादा देखने को मिलेंगे। हाँ बिल्कुल, ये भी सही बात है। तो ऑप्शन इसका बोथ वन एंड टू करेक्ट है, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने चर्चा की थी।
अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। फिर बात करता है यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में एक क्वेश्चन। तो ईपीएफओ को लेकर दो स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट, ये एक स्टैचुरी बॉडी है, इसको हम लोगों ने employees provident funds and miscellaneous act 1952 के अंदर में एस्टेब्लिश किया है। बिल्कुल सही बात है, पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। दूसरा स्टेटमेंट, ये जो ईपीएफओ स्कीम्स ऑफर करता है ये स्कीम केवल और केवल इंडियन वर्कर्स को कवर करती है, ऐसा नहीं है, इंटरनेशनल वर्कर्स को भी कवर करती हैं, बट उन्हीं कंट्रीज़ के साथ में ये कवर करेंगी जिन कंट्रीज़ के साथ में ईपीएफओ ने एक बायलैटरल एग्रीमेंट को साइन किया होगा। मैंने आपको बताया था, तो that is why option A जो है वो आपका सही हो जाएगा। आगे आते हैं उसके बाद में फिर आपसे पूछा गया था अस्मी के बारे में। तो अस्मी को लेकर यहाँ पर रिसेंटली न्यूज़ में देखने को मिला ये टर्म, ये आखिरकार क्या है? तो ये है एक मशीन पिस्टल, मैंने आपको बताया मशीन पिस्टल है जो कि काफ़ी ज़्यादा कारगर साबित हुई है हमारी आर्मी के लिए। आगे आते हैं उसके बाद अगले क्वेश्चन पर। अगले क्वेश्चन में पूछा गया आपको चार्जशीट को लेकर। तो चार्जशीट को लेकर दो स्टेटमेंट दिए गए और पूछा यह गया है कि इनमें इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, ठीक है ना, सही नहीं है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो चार्जशीट है ये एक रिपोर्ट है जो कि हमारे पुलिस ऑफिसर्स तैयार करते हैं एक केस को इन्वेस्टिगेट करने के बाद में, एक केस की पूरी तहकीकात करने के बाद में इस रिपोर्ट को तैयार किया जाता है, उसको चार्जशीट बोलते हैं। सही बात है, ये हमने पढ़ा था। दूसरा स्टेटमेंट, चार्जशीट को यहाँ पर कोई इन्वेस्टिगेशन एजेंसी फाइल करती है, ठीक है, लेकिन इसको एज अ पब्लिक डॉक्यूमेंट की तरह देखते हैं और पब्लिक डोमेन में लाना ज़रूरी है, ऐसा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने यही बात बोला था कि यहाँ पर इसको पब्लिक डॉक्यूमेंट की तरह नहीं देखा जाएगा, पब्लिक डोमेन में हम इसको नहीं ला सकते हैं, तो इस वजह से दूसरा स्टेटमेंट गलत है। तो पूछा यह गया था कि कौन सा स्टेटमेंट गलत है, दूसरा गलत है, ऑप्शन बी इज द सही आंसर। आगे आते हैं उसके बाद फिर आपसे पूछा गया था नेक्स्ट क्वेश्चन निकाह हलाला को लेकर। तो पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो ये टर्म है निकाह हलाला और ये दोनों जो टर्म है ना ये कहीं ना कहीं अरबिक टर्म है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है यहाँ पर कि जो Muslim women protection of rights on marriage act 2019 है ये कहीं ना कहीं निकाह हलाला को मान्यता देता है, एक लीगलाइज करता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं, मैंने आपको बताया था। ये जो एक्ट है इसने केवल ट्रिपल तलाक को इनवैलिड किया था, बाकी यहाँ पर निकाह हलाला के बारे में कोई भी चर्चा नहीं की थी, तो हम इसके बेसिस पर कुछ नहीं कह सकते। तो यहाँ पर ऑप्शन टू हमारा गलत है, ऑप्शन ए जो है वो सही है, तो one only is the correct answer. आगे आता है फिर आपसे पूछा गया था which one of the following country does not have a land boundary with Egypt. Egypt के साथ में कौन सा देश है जो कि यहाँ पर लैंड बाउंड्री को नहीं रखता है? तो मैंने आपको बताया था लीबिया, सूडान, इसराइल ये सारे बाउंड्रीज को शेयर करते हैं, लेकिन सीरिया यहाँ पर इसराइल के साथ, सॉरी सीरिया यहाँ पर इजिप्ट के साथ में बाउंड्रीज को शेयर नहीं करता है। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। तो आप देखोगे लीबिया वेस्टर्न साइड से इसको एक तरीके से बाउंड्री शेयर करता है, साउथ साइड से सूडान है और इसराइल यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट साइड से है और गाज़ा पट्टी भी यहाँ पर इसके साथ में जो है ना थोड़ी सी बाउंड्री शेयर करता है। तो इस वजह से ये हमारा सही उत्तर हो जाता है। कौन सा वाला? ऑप्शन नंबर, एक सेकंड कहाँ गए, ऑप्शन नंबर बी, सीरिया कोई भी यहाँ पर लैंड बाउंड्री शेयर नहीं करता है इजिप्ट के साथ में, तो सीरिया इसका ऑप्शन भी जो है सही उत्तर हो जाएगा। तो गाइज I hope आप लोगों को मज़ा आ चुका होगा। कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किए हैं ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन आप लोगों को बताना है क्या स्कोर आपका रहा है और कहाँ कहाँ पर आपने गलती की है और गलती में क्या गलती हो गई आपसे, कंफ्यूज हो गए थे या क्या हो गया था वहाँ पर, आप लोग ज़रा सा नीचे कमेंट सेक्शन बता सकते हो, ठीक है ना। नाउ मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।